आप हमारे चैनल टुटोरियल स्पेस को बिटेग भी युनिस्टी एक्जाम, कॉंपुटिटिव एक्जाम की प्रिपेशन, हिंदी लेक्टिस और नॉट्स के लिए सब्सक्राइब करें, बैल आइकन को जिरूर दबा दीजिएगा तक कोई भी नॉटिफिकेशन मिस ना हो, आप हमें फेस्बूक और टुटिटर भी फोलो कर सकते हैं, हलो फ्रेंग्स दोस्तों आज बहुत ज्यादा इंपॉर्टिट टॉपिक है हमारे पार जिसका नाम है कंडिशनल रेकोजीशन या इंप्लिकेशन, गुक के अंदर आपको किसी भी नाम से दिया जा सकता है, जैसे हम इस कंसेप्ट को करेंगे और नई चीस सीखने को मिलेगी, तो जल्दी से करते हैं कि कंडिशनल रेकोजीशन या इंप्लिकेशन, बैसिकली इंप्लिकेशन नाम यूज करूँगा, मैं बड़ी यूज करूँगा, कि ये क्या है और जो डाउट आने वाले हैं किसी क आए तो प्लीज कमेंट बॉक्स में डाल दीजेगा आप जितना हो सकी आपके कोशन के सुल्यूशन निकाल के दूंगा, जो दोस्तों बात आए इंप्लिकेशन क्या है किसने कि संटेंस है, तो हमारे पास संटेंस आता है कि इन पी देन क्यों, मैं यह क्याता हूँ कि अगर यह चीज हुई, तो यह चीज होगी ही होगी, बात समझें, अगर यह चीज हुई, तो यह चीज होगी ही होगी, मतलब अगर पी हुआ, देन क्यों होगा ही होगा, यह यह कहना चाहता है, बात समझें, नहीं समझें, तो एगर वीडियो पोस्ट करो, मैं आपसे एक चीज प कि अगर पी नहीं हुआ इ 180 फॉसवा तो क्या क्यों नहीं होगा सोची मिल्कुल होगा होसकता क्यों नहीं होसकता एक तो लाइने लैते हैं जोखेना की अगर में देश का प्रदान बंदरी बना तो ओरतों को क्या है हर जगा राइट मिलेंगे राज्य सभा लोग सभा में आरक्षन या जो उची-उची पोस्टें वहां पर रिजर्वेशन मिलेगा समझें मतलब क्या क्या रहे कि अगर अगर राहु गांदी जी पदान मंत्री बने देंग क्यों क्या होगा तो औरतों को सम्मान बद मत्री नहीं बना तो क्या हमको मतलब अरक्षन नहीं मिलेगा या बड़ी-बड़ी पोस्टों को रिजर्वेशन नहीं मिलेगा ऐसा तो कुछ नहीं कह रहे है तो यहां पर यही गलती बच्चे कर देते हैं जब कोईशन आता है तो इसका मिलिंग समझ के चले कि इस पी देन उसले लाइन जो इपिदेन क्यों होती है इंपिकेशन में हमारा नया छीकल ऑप्रेकर लगाली कि है अरो न यह बताता है कि यह का रहा है यह प Euro क्यों के सब्सक्रों क्यों सो कह रहा है मतलब गिल्टन क्यों मैं इसको ओन से लिखता हुकित हूं दूसरी सीज़ा उत्प कहन या किया सकते हे, पि इंपलाइस क्या हूँ? ठीक है एक चीज यह जिए होगी. है या इफ पि कोह क्या हुआ, भिद अदन लिक फिज़शा एकले को, अनूसराँ हो está, दूसरा ही क्या हो? कि न दूसराँ हो हो एकले के आसकता है? बनता है हलार्किन इस तरह के से यूज करते हैं असमझे चलेंगे सेवन लगा लीजिए कुछ मी लगा लीजिए ठीक है तो नौट पी लिखा है कि क्यों अनलेस नौट पी कुछ अभी एक्जामपल करेंगे तब आपको फ़दा चलेगा अब या क्यों वन पी या क्यों नैसेसरी फॉर पी काफी तरीके से कोश्चन आ सकता है तो उसका मतलब पी ट्रू हो जाए और क्यों फॉल्स हो जाए भई रावगांदी जी फदान मंत्री बन गए और फिर भी औरतों को अरक्षन सम्मान नहीं बड़ी-बड़ी फॉस्टों पे रिजर्वेशन नहीं मिला तो उनकी जो बात थी कि मैं फदान मंत्री बना तो औरतों को यह फॉल्स हो जाएगी वाक्र में घृट बोला हम यह कह सकते हैं दूसरी जीज है अगर रहुल गांदी जी नहीं बने पदान मंत्री की जा जी और और औरतों को आरक्षन वेशन भी नहीं मिला तब ये इस कंडिशन में जो बात कहा रहा है किया होगी सोचिए बिल्कुल यह हमारी क्लू होगी क्योंकि उन्होंने बात करी थी क्या मैं बना तो अगर कोई दूसरा बना तो मुझे कोई मत्तब नीपी तो चाहिए दुनिया बहाड में जाए समझे मैं बना तो मैं करके दूंगा जब वो बने ही नहीं और किसी को चाहिए मिले या ना मिले को कोई भी पड़ता हूं की बात तो तक भी सही रहेगी ही जैसे एक्जंबल और दे लेता हूं आपके लिए पी एक स्टेटमेंट लेता हूं मैं यहां पर की राम गोस तू स्कूल डेली की के जी एक स्टेटमेंट लेगी मैंने राम विल गैट गुड मार्क्स यह दो स्टेटमेंट आगी हम मुझे इसको ऐसे लिखना है पी एरो क्यों लगा कि यह क्या बनेगी की मिले पास पहले लिखा मैंने इफ इफ राम गोस तू स्कूल डेल ही विल गैट गुड मार्क्स ठीक है यह यह लैंग बनती है अब बनाते है तुर्ट तेवल जो वो कहा रहा था कि अगर मैं ग्रेक दानमंत्री बना और उसके बावजूद नहीं मिली तो भई कि वो कहते है जुटा हो गए क्या गए तू जैसे निताओं को पोते ना आंके क्या कहते वादे करते हैं यह कर दूगा मैं वह कर दो उसके बाद नहीं करते तो वांपकी बात्ट क्या यहाता यह है वही concept यह है कि मैं बना तो यह कर दूँ और नहीं बना तो तुम बाढ़ मुझे क्या मुझे क्या मुझे क्या मुझे पी क्यों के लिए लेना है तुट फॉल्स फॉल्स जो डाव तो हाथ के हाथ लिख लो कमेंट बोक्स में डालना शुरू कर लो concept को समझो पहले concept थोड़ा सा आपको confuse करेगा बड़ अभी समझो पहले पी के लिए वेल्डवाजी इसके लिए ट्रू यह फॉल्स यह फॉल्स कि यह कहता है कि तुम्हें पी क्यों क्यों निकालना है मेरे पास यह कहां कि अगर प्रू प्रू पॉल्स है तब ही जूटा हुं कि मैं हर जगा सच्छाउँ इसको अभी पगड़ते हैं यहां से यह मेरे पास लाइने थी इससे प्रूफ करते कि इस कंडीचन में इस कंडीचन में प्रूब क्यों और बोर यह तो यह प्रूब क्यों आ रहा है राम भोस तू स्कूल तो मेरी बात ठीक होगी इसमें कुछ डाउटी नहीं थी अगर स्कूल डेली जाएगा तो मैंने कहा था भई तू अच्छे नंबर लाएगा तू ले आया मेरी बात ठीक होगी अब आते टू और फॉल्स पी को रखो टू कि राम गोस्टू स्कूल डेली अब आया मेरे पास फॉल्स की इफ राम गोस्टू स्कूल डेली बट चैनल का बट या देल विल नोट गेट गुड मार्क्स बट एक चीज़ बताहिए बट तो यूज नहीं करेंगे एंड का अब आपको मैंने क्या था कि इसको मैंने करना यह इस वारे में ठीक है अभी मेरे आसर फॉल्स की वरह मैं देख रहा हूं यह बता रहा हूं आपको इफ राम बोस्टू स्कूल डेली डेंट विल नोट गेट गुड मार्क्स बट अगर स्कूल डेली जा रहा है तो गुड म क्यों नहीं आएंगे आने चाहिए एक लुकुल आने चाहिए हम तो कहते हैं आने चाहिए ना भी है कोए बद क्वड आने चाहिए मेरे लाइन गलत हो गई जोंस को दब़न तो चांसिश पूरे है कि उसके अच्छे मार्क्स आईंगे यहाँ मैं और मैंनी बात गळत कर दी जो मैं डंके की चौट पर कहते हैं प्रोमिस करके कह रहा था कि वह तु स्कूल जा तेरे मार्क्स अच्छे आई नहीं आई यह पर नहीं आई बात मेरी गड़त होगी जुटा बन गया नेक्स चलते हैं यह फॉल्स है यह ट्रू है ठीक है इफ रांक डेजनर गोट तो स्कूल तैंट इविल गट गुड मार्क्स बढ़ा सकता है अगर एक बंदा स्कूल डेली इपना बुलिया मैं सब्सक्राइब किसी वजह से कोई बंदा डेली नहीं जा पाया तो क्या वह अच्छे मार्क्स नहीं ला सकता बिल्कुल ला सकता है क् अगर तो स्कूल डेली जाएगा तब तो कम से कम अच्छे मार्क्स ले आएगा अदर्वाइस मुझे कोई मतलब नहीं चाहे तो स्कूल जा ना जा तो अच्छे मार्क्स आए ना आए मैं तो सिर्फ इस चीज़ पर खड़ाओं कि जब मेरी बात ठीक होगी जब मैं पहली च मैं स्कूल गया डेली तो तो पास तू पास होई जाएगा मतलब पास होई जाएगा ठीक है नेक्स पर चलते हैं फॉल्स यह जबागा तन्फ्रूस करता है जिच्छो कि इफ राम ड़स नट गो तो स्कूल डेली देन ही विल नोट गेट गुट मार्क्स बट लाइन क्या थ है क्या कि बाई अगर राम घया तो वह अच्छे नंबर लेगा तो अच्छे नंबर कहां से लाएगा मैं तरीके से चलतौन करह रहा हूं या नहीं कह बिल्कुल यही बात बिल्कुल सही है लेगी जूटी कर दोर इस थीज़ेता तो झाल में तो सब्सक्राइब्स पेड़ा साथ है ठीक है यह था हमारा implication का concept इसके अंदर अभी काफी चीज़ अभी गया नहीं है यार कहा जा रहे हो बिल्कुल वीडियो पर रुख के रखो बैठो भी कही राना नहीं है जो बहुत सारी चीज़े है भागने की लगे रहती है दस दस लिड़की दो क्लास लेता हूं गया अब संवसके बहुत क्लास बात आविं पीएंप्लाइस क्यों ठीक है मने क्या लॉकली एकुए दू यह हमारा लोगिकली एकवालिट होता है जिसने पिछे वीडियो नात झेल्ए लोगिकली और को मिध्लीच ब़लीघी हो फ्लीज अब चलते यह equivalent है मेरा इसको प्रूफ करके देखते कि क्या वाक्य में equivalent है इसके गल्गी से मिटा दिया फिर से बनाना पड़ेगा या आए एक दो पी क्यों के लिए एक नॉट पी के लिए बैल एक implies के लिए और एक आगया मेरा इसके लिए चलिए पी क्यों नॉट पी की जुनत पड़ेगी एक मुझे जुनत पड़ेगी पी इप्लाइस क्यों की पर एक जुनत पड़ेगी बस यही तो है ठीक है आए दोस्तों है मनेतर थिया नुइस का वा सूंभी क्या होगा फॉल्स तरुट हो अब प्लाइस क्योई वस्ट हो ना राज़ी हर कंडिशन में यह मेरा क्या होता है true इसे यार कर लीजे या concept समझ सके तो अच्छी बात है अब मुझे क्या निकालना है यह ज़ी निकालना था सब्सक्राइब यह यह दो मर्न का टेबल जो है मेरे पास विल्कुल थेल्ट सेम आया टू डू दू टू तो यह क्या होगा है जो यह कहां ही बताई गई ती कंसेट दिया जा थे कि इसके equivalent है यह इनका true होता है ठीक है ठीक बिल्कुल सही बैठता है यह सही है यहां पर लाइगा ठीक है तो यह concept था हमारा implication का जहांकि if then क्यों इसके concept आते है next topic पर इसकी कहानी को आगे बढ़ाएंगे और करेंगे कुछ questions ठीक है अभी थोड़ी practice की दूरत है में इसके अंदर और दूसरा हमारे पास concept आएगा इसके अंदर हां एक आएगा inverse एक आएगा converse और एक आएगा contra positive यह क्या होते हो अगली ही episode पर बता चलेगा जब आप मुझे मिलोगे तो देखते ही है तीन concept और कुछ questions करेंगे हाथ साफ करने की भी जुड़त है ठीक है तो concept है implication तो वीडि पर लाइकन शेयर मंदली की घंटी पर जा रहे ना tutorial space की और साथी सारे वेबसाइट पर जया कि कुछ और topic के syllabus के subject के norms आप डाउनलोड कर सकते है चलिए thank you take care जितना होसा के share जुरू कर लीजिएगा